अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरा नाम है अब्दुल हमीद और आप देख रहे हैं Digi Computing चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि FIA की तरफ से जो हैं जॉब्स अनाउंस हो चुके हैं, जिसमें कौन कौन से पोस्ट हैं और उनकी क्या क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है और कितने पोस्ट हैं, तो उनमें अप्लाई करने का क्या तरीक़ेकार है, इस वीडियो में मुकम्मल आपको बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाज़मी प्रेस करें ताकि हर आने वाला अपडेट आपको वक्त पर मिल सके। तो यहाँ पर हमारे पास एडवर्टाइजमेंट है जिसमें लिखे हैं सारे जो भी पोस्ट हैं, ठीक है। तो Government of Pakistan career opportunities, applications are invited from suitable candidates for country wide vacancies in the Federal Investigation Agency, ठीक है। तो अगर हम सब कुछ पढ़ेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं सीरियल नंबर 1 पे नेम ऑफ पोस्ट है असिस्टेंट, ठीक है, जिसका सिर्फ एक ही सीट है ऑल ओवर जस्ट पंजाब के लिए। क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, और फिजिकल जो भी जिनका भी टेस्ट दिया जाएगा, रनिंग दिया जाएगा, वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैं आपको जस्ट पोस्ट जो है वो बताते चलता हूँ और उनके जो नंबर ऑफ पोस्टेस हैं कितने हैं वो बताता चलता हूँ। मज़ीद जो डिटेल्स हैं आप एडवर्टाइजमेंट में चेक कर लें, एडवर्टाइजमेंट का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, ठीक है। तो नंबर सेकंड पे सब इंस्पेक्टर इन्वेस्टिगेशन है, नंबर थर्ड पे स्टेनोटाइपिस्ट है और UDC assistant sub inspector, constable है, ठीक है, स्टाफ का ड्राइवर, डिस्पैच राइडर, नायब कासिद, चौकीदार। तो तकरीबन 13 मुख्तलिफ पोस्टेस हैं जिनमें मुख्तलिफ सीट्स हैं, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो जितनी आपकी क्वालिफिकेशन है उस हिसाब से आपने जिस पोस्ट में अप्लाई करना है तो उस पोस्ट में आप अप्लाई करें। ऑनलाइन अप्लाई करने का क्या तरीक़ेकार है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो हम डायरेक्ट इस वेबसाइट पे चलेंगे, रिक्वायरमेंट fiagov.pk, ठीक है। तो इसका लास्ट डेट जो है वो 24 अगस्त है। तो मज़ीद हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करते, तो हम चलते हैं वेबसाइट की तरफ, ठीक है। तो हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने वेबसाइट की तरफ। तो यहाँ पे अगर जिसका अकाउंट बना हुआ है तो जस्ट वो लॉगिन करें, जिसका अकाउंट बना हुआ नहीं है तो यहाँ पे register as a new user पे क्लिक करें। यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ टैब हैं, पर्सनल इंफॉर्मेशन है, सेट लॉगिन क्रेडेंशियल्स हैं और उसके अलावा कोड वेरिफिकेशन है। यहाँ पे आपने अपने पर्सनल जो है इंफॉर्मेशन वो लिख लेना है, यहाँ पे पासवर्ड और ईमेल और यहाँ पे ये कोड, ठीक है। तो हम अपना जो है बायोडाटा है वो लिख लेते हैं।
ठीक है। तो हो यहाँ पे आपने CNIC number लिख लेना है और मोबाइल नंबर आपने लिख लेना है। अगर आपका अकाउंट पहले से बना हुआ होगा तो यहाँ पे जो लिख के आया है you can apply, तो यहाँ पे होगा अकाउंट ऑलरेडी एग्जिस्ट, ठीक है। नंबर लिखने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे अपना ईमेल आईडी और एक पासवर्ड आपने अपना बनाना है और यहाँ पे कोड वेरिफिकेशन लिखें, ठीक है। जैसे लिखा है एज it, small letters या कैपिटल लेटर्स सारे सेम आपने लिख लेने हैं। उसके बाद आपने रजिस्टर पे क्लिक करना है। अभी आपका अकाउंट जो है वो रजिस्टर हो गया। हम डायरेक्ट जो है लॉगिन पोर्टल पे वापस आ गए हैं। तो जस्ट आपने यहाँ पे करना क्या है, जो ईमेल आईडी आपने वहाँ पे लिखा है आपने वही यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। ईमेल और पासवर्ड सेम हम लिख लेते हैं अपना ईमेल और पासवर्ड, और वेरिफिकेशन कोड जो है आपने वो भी लिख लेना है और उसके बाद लॉगिन कर लेना है। अब यहाँ भी हमारे पास चार टैब्स हैं, basic information, upload profile pic, education and experience, apply online, ठीक है। तो यहाँ पे और उसके नीचे यहाँ ये जो इंफॉर्मेशन है आपने ये भी फिलअप करने हैं। पहले आपको दिखाता चलता हूँ, उसके बाद जो वीडियो है मैं उसको थोड़ा बूस्टअप करूँगा, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन, उसके बाद अदर इंफॉर्मेशन, अदर इंफॉर्मेशन में gender, religion, date of birth वगैरह जो भी है ये चीज़ें आपने लिख लेना है। और यहाँ नीचे एड्रेस है, आपने अपना पोस्टल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस वो भी लिख लेना है। फाइनल में जो है वो सिक्योरिटी क्लियरेंस है। डेटा फिलअप करने के बाद आपने यहाँ पे टिक मार्क करना है और उसके बाद सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। हम यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड कर लेते हैं और यहाँ पे पॉपअप आया है कि सेव्ड, ठीक है। आपका जो डेटा है वो सेव हो गया। अब सेकंड नंबर पे है अपलोड प्रोफाइल पिक्चर, हम ये टैब ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखे हैं जो भी आपके फ़ोटो से रिलेटेड जो हैं रिक्वायरमेंट है। आपने पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो है वो अपलोड करना है और लेस देन 30 KB उसकी साइज़ होनी चाहिए, ब्लू एंड वाइट बैकग्राउंड और फ्रंट फेसिंग पोर्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें, ठीक है।
विदाउट ग्लासेस वगैरह, फ्रेम्स वगैरह, ठीक है। इमेज अपलोड करने से पहले आपको यही बताऊंगा कि आपको अपना जो है इमेज है उसकी जो साइज़ है वो कम करना है। वो कम करने का क्या तरीका है मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। आपने जस्ट अपने लोकेशन पे जाना है और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे पास दो इमेजेस हैं, ठीक है। एक का जो साइज़ है वो 302 KB है और दूसरे का साइज़ है 20 KB, ठीक है। तो मैंने इसको 20 KB में कैसे कन्वर्ट किया मैं आपको यहाँ बताता हूँ। अभी आपका जो फोटो है उसे आप open with Microsoft Office picture जो मैनेजर है उसमें आप ओपन करें। अगर आपके पास ये नहीं तो आप ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट से आप इसको जो है इसकी साइज़ जो है कम कर सकते हैं। अब यहाँ पे एडिट पिक्चर्स पे हम आएंगे, उसके बाद यहाँ पे कंप्रेस पिक्चर लिखा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे जो है कंप्रेस फॉर वेब पेजेस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद ओके करेंगे, ठीक है। जैसे ओके करेंगे उसके बाद हमें सेव करना है, ठीक है। अभी हमारा जो ओरिजिनल साइज़ है 20.5 KB, ठीक है। तो ये हमारा जो है इमेज आप चेक कर सकते हैं 20.5 KB का हो गया, ठीक है। तो अब आप इसको जो है अपलोड कर सकते हैं। अब हम इसे अपलोड करेंगे, ठीक है। तो हम अपने लोकेशन पे जाते हैं जहाँ पे हमने जो है अपना इमेज रखा है। तो ओपन करके उसके बाद आपने जस्ट अपलोड करना है। जैसे ही आप अपलोड करेंगे तो ये अपलोड हो जाएगा और फिर से जो है हमारे फर्स्ट टेब पे आ जाएगा। उसके बाद आपके पास जो हमारा थर्ड टेब है वो एजुकेशन एंड एक्सपीरियंस है। एजुकेशन एंड एक्सपीरियंस, तो यहाँ पे जो भी ये चीज़ें हैं हमने वो ऐड कर लेने हैं। जो आपकी हायर क्वालिफिकेशन है पहले आपने वो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो हायर क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो भी डिटेल्स हैं वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप भी अपने जो डिटेल्स हैं उसके मुताबिक आप सेलेक्ट करते जाएँ, ठीक है। तो हमारा जो एजुकेशन डेटा है वो फिलअप हो गया है। तो उसके बाद फाइनल में आपको क्या करना है, फाइनल में अप्लाई ऑनलाइन जो है लास्ट टेब जो है आपने उस पर क्लिक करना है। तो हम उस पर क्लिक कर लेते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी पोस्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। जिस पोस्ट में आपने अप्लाई करना है आपने जस्ट टिक मार्क करना है, ठीक है। तो जितनी आपकी डिग्री जो है, क्वालिफिकेशन जो है आपके पास, आपने उस हिसाब से पोस्ट में जो है अप्लाई करना है। पहले आपने ये चेक करना है कि आप जिस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं क्या उस आपकी जो है प्रोविंस में उसकी सीटें मौजूद हैं या नहीं हैं, ठीक है। उसके बाद ही आप उसमें अप्लाई करें। तो यहाँ पे नंबर 1 पे असिस्टेंट है। ये जो भी पोस्ट है मैंने आपको एडवर्टाइजमेंट में बताया, तो यहाँ पे सारे मौजूद हैं। तो हम यहाँ पे असिस्टेंट में क्लिक करते हैं क्योंकि ये बैचलर डिग्री पे है, ठीक है। तो हमारा बैचलर डिग्री कंप्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम यहाँ पे इसको टिक मार्क करते हैं। तो यहाँ पे आ गया you have applied for post assistant, तो ये पोस्ट जो है वो ओके हो गया, ये अप्लाई हो गया, ठीक है। तो यहाँ से ये डिसअपियर हो गया है जो पोस्ट हमारा था नंबर 1 में, ठीक है, तो वो यहाँ नीचे आ गया। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन स्लिप, लेकिन इसमें आपका जो है टेस्ट स्लिप है वो नहीं आएगा, ठीक है। एग्जामिनेशन स्लिप है वो उसके बाद आएगा, कुछ महीने में, कुछ महीनों के अंदर आ सकता है या कुछ हफ्तों के अंदर भी आ सकता है। किसी और अगर पोस्ट में भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप उसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यही तक था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया। पसंद आया तो Like करें, Comment करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारा चैनल लाजिम सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।